आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ chawal ke laddu की रेसिपी। इन्हें बनाना इतना आसान है कि आप भी इन्हें देखते ही झटपट बनाना चाहेंगे। आपको पता ही है कि chawal ke laddu कुछ समय बाद हार्ड हो जाते हैं। अगर आप इस तरह से chawal ke laddu बनाएंगे तो वह लंबे समय तक सॉफ्ट रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं chawal ke laddu बनाना। मैंने चावल को अच्छे से धोकर सुखा लिया है। सर्दी के कारण धूप अच्छे से नहीं पड़ती है, जिस कारण हमारे चावल अच्छे से नहीं सूखे हैं, इनमें अभी नमी है, इसलिए मैं चावल को दो मिनट के लिए रोस्ट कर लूँगी। दो मिनट तक रोस्ट करने के बाद चावल को ठंडा कर लेंगे और इसे मिक्सी में पीसकर इसका पाउडर बना लेंगे। देखिए इस तरह से एक पाउडर तैयार हो जाएगा। अब हम इसे छाननी से छान लेंगे। अगर आप सर्दी के कारण चावल को धोना और उसे सुखाना नहीं चाहते तो आप चावल का आटा मार्केट से खरीद सकते हैं और आपका काम भी आसान हो जाएगा। मैंने जहाँ पर थोड़े से ड्राई फ्रूट लिए हैं, बादाम, काजू और पिस्ता। अब हम इन ड्राई फ्रूट को मिक्सी में डालकर इनका दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। अगर आप ड्राई फ्रूट नहीं डालना चाहते तो आप इन्हें स्किप भी कर सकते हैं। मैंने डेढ़ सौ ग्राम चावल का आटा लिया है। चावल के आटे को दो मिनट तक पैन में डालकर रोस्ट करेंगे। इस समय चावल के आटे को रोस्ट करने से लड्डुओं का टेस्ट भी बढ़ जाता है और हम लड्डू को लंबे समय तक स्टोर भी करके रख सकते हैं। हमने चावल के आटे को रोस्ट तो करना है पर इसका कलर चेंज नहीं करना। अगर हमने आटे को ज़्यादा ब्राउन कर दिया तो चावल का टेस्ट चेंज हो जाएगा। हमने चावल का कच्चापन भी दूर करना है और उसका सफ़ेद रंग भी बरकरार रखना है। आटे में से हल्की सी खुशबू आनी शुरू हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट ताकि हमारे ड्राई फ्रूट भी हल्के से रोस्ट हो जाएं। ड्राई फ्रूट को एक मिनट तक पकाने के बाद हम इसमें एक चम्मच घी ऐड करेंगे। मैं जहाँ पर देसी घी का यूज़ कर रही हूँ। हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने ज़्यादा घी का यूज़ नहीं करना। इस मिश्रण को दो मिनट तक पकाएंगे, उसके बाद गैस को ऑफ़ कर देंगे। गैस को ऑफ़ करने के बाद भी हम इस मिश्रण को हिलाते रहेंगे क्योंकि पैन इस समय भी गर्म है। ठंडा करने के बाद इस मिश्रण को एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब पैन में आधा लीटर दूध डालेंगे। पैन को ढक्कन से ढक देंगे ताकि दूध में जल्दी उबाल आ जाए। दूध में उबाल आने वाला है। अब हम ढक्कन को उठा देंगे। दूध को लगातार पकाते रहेंगे जब तक यह रबड़ी जैसा गाढ़ा नहीं हो जाता। जब दूध में एक उबाल आ जाए हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे ताकि दूध कढ़ाई से बाहर ना आ जाए। दूध को पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर पकाने के बाद गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे। दूध को लगातार हिलाते रहेंगे कि दूध पैन के नीचे ना लगे। आप जब भी खोआ वगैरह बनाएं तो मोटे तले वाली कढ़ाई का ही यूज़ करें, जिससे आपको ना तो दूध को लगातार हिलाना पड़ेगा और ना ही आपका दूध कढ़ाई के नीचे लगेगा। पैन की साइडों पर जो दूध की मलाई लगेगी उसे हम दूध में मिलाते रहेंगे। दूध को पंद्रह मिनट हाई फ्लेम पर पकाने के बाद हमारा दूध गाढ़ा हो जाएगा। अगर आप मेरे तरीके से chawal ke laddu बनाएंगे तो आपके chawal ke laddu कभी सख्त नहीं होंगे, वह हमेशा ही नरम रहेंगे। आप इस तरह से chawal ke laddu बनाकर देखिए, फिर आप हर बार इसी तरह से chawal ke laddu बनाएंगे।
देखिए, दूध गाढ़ा होना शुरू हो गया है। हमारा दूध पहले से गाढ़ा हो गया है। अब हम इसे लगातार हिलाते रहेंगे ताकि दूध पैन के नीचे ना लगे, क्योंकि इस स्टेज पर दूध पैन या कढ़ाई के नीचे बहुत जल्दी लगता है। अब हमें सिर्फ पाँच मिनट का समय और लगेगा। पाँच मिनट बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारा दूध कितना गाढ़ा हो गया है। एक्स्ट्रा टेस्ट के लिए आप इसमें इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। देखिए, हमारा दूध कितना गाढ़ा हो गया है, बिल्कुल रबड़ी की तरह। हमें इतना गाढ़ा ही दूध चाहिए। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे, हमने दूध को और नहीं पकाना। ठंडा होने के बाद यह दूध और भी गाढ़ा हो जाएगा। आप ध्यान रखें कि हमने गर्म दूध में कुछ भी ऐड नहीं करना, इसे अच्छे से ठंडा करना है। मुझे चार मिनट हो चुके हैं दूध को लगातार हिलाते हुए ताकि दूध हमारा जल्दी से ठंडा हो जाए। देखिए, जैसे जैसे हमारा दूध ठंडा हो रहा है, यह पहले से गाढ़ा हो रहा है। आप ध्यान से देखिए कि मैं दूध को कितना गाढ़ा रख रही हूँ, क्योंकि इसमें मेन ट्रिक यही है। दूध के ठंडा होने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी चावल का आटा, ड्राई फ्रूट जिन्हें हमने रोस्ट करके रखा है। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, दूध और चावल को मिक्स करने के बाद भी हमारा जो आटा है वह खिला खिला है। हमें बिल्कुल इसी तरह से चाहिए। अगर आपका आटा इससे पतला हो गया तो आपके लड्डू नहीं बनेंगे। इसीलिए मैं आपको एक टिप देना चाहती हूँ। हो सकता है जितना दूध मैंने गाढ़ा किया है आपसे उतना ना हो, हमारे दूध के बीच उन्नीस बीस का फ़र्क रह जाए। अगर आपका मिश्रण पतला रह गया तो आपके लड्डू नहीं बनेंगे, फिर आपको लगेगा कि मैंने आपको अच्छी तरह से गाइड नहीं किया। इसीलिए आप चावल के लड्डू बनाने के लिए जो भी दूध गाढ़ा करेंगे उसमें से थोड़ा सा दूध कटोरी में निकाल लीजिए और बाकी बचे हुए दूध में चावल का आटा ऐड कर दीजिए। अगर आपको बाद में ज़रूरत लगे तो आप कटोरी वाला दूध भी डाल सकते हैं। इस तरह करने से आपके लड्डू कभी ख़राब नहीं होंगे, वह पहली बार में ही परफेक्ट बनेंगे। अब हम ऐड करेंगे पिसी हुई चीनी, यह मैं चावल जितनी ले रही हूँ डेढ़ सौ ग्राम। आप मीठा अपने टेस्ट के अनुसार कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं आपको लड्डू बनाकर दिखाती हूँ कि हमारे लड्डू कितनी अच्छी तरह से बन रहे हैं। देखिए, हमारा लड्डू कितना अच्छी तरह से बन रहा है। हम सभी लड्डुओं को इसी तरह से बना लेंगे। इस तरह से मैंने सारे लड्डुओं को बनाकर तैयार कर लिया है। अब मैं आपको एक लड्डू तोड़कर दिखाती हूँ कि हमारे लड्डू कितने सॉफ्ट बने हैं। ऐसा नहीं है कि हमने यह लड्डुओं को अभी बनाया है इसीलिए ये सॉफ्ट हैं और बाद में यह सख्त हो जाएंगे। आप इन लड्डुओं को जितने दिनों के लिए स्टोर करके रखेंगे, दस दिनों के लिए, पंद्रह दिनों के लिए, यह इतने ही सॉफ्ट रहेंगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।